मोतिहारी पुलिस ने भारी मात्रा में विदेशी शराब लदेग ट्रक को जब्द किया है इस दौरान ट्रक का माली को अच्छालक भी गिरिफतार हुआ है जब्द ट्रक सहीद शराब की कीमत सवा करो रुपए बताया जा रहा है शराब की बरामदगी पीपरा थाना छेतर में हजार बीस होचल के पास से हुआ मोतिहारी एसपी कांतेश कुमार मिश्रा को गुप्त सूशना मिली की एनेच 28 के रास्ते विदेशी शराब की बड़ी खेप चकिया अनुमंडल छेतर में आने वाली है इसके बाद चकिया SDPO सतेंद्र सिंग के नेतरित में टीम बना कर पिपरा चकिया और महसी थाना छेतर में सगन वाहन जाच शुरू किया गया इस बीच पिपरा थाना छेतर के एनेच 28 किनारे 1020 होटल के पास एक राजस्थान स्टेट नम्मर की ट्रक की तलाशी ली गए जिसमें से 1044 कार्टून विदेशी शराब को बरामुद किया गया जब तिश शराब की कीमत लगबग 50 लाख रुपे बताई जा रही है SDPO ने बताया कि शराब लदे ट्रक के साथ ट्रक मालिक और ड्राइवर को गरफतार किया गया है दोनों राजस्थान के रहने वाले हैं जिसके मुबाईल को खंगाला जा रहा है कि उसके साथ और कौन-कौन जुड़ा है और यह शराब की खेब किसके लिए लाया जा रहा था और इससे कितने शराब तसकर जुड़े हुए हैं चापेमारी टीम में SDPO के साथ पीपरा थान अध्यक्ष, सुनील कुमान, धरमवीर चौधरी, नीधी रायर सहीत अनजवान शामिल थे मद्ध में निसे दिखाई विहार पपना से प्राफ सुचना के आलोपनी, एक सुचना प्राफ को अधिसे इच्छब महदर द्वारा एक मिरुदेश दिया गया कि अनराज से सराव की एक बड़ी खेद, नीधी खाइस मिरास के मोतिहारी आ रही है यह सुचना पर मेरे नित्रित में चकिया महसी पिप्रा सभी थानों को अलट करते हुए सगन बाहन चेकिंग कराया गया चेकिंग के दोरान पिप्रा थाना द्वारा अजार बीस होपल के पास एक खड़ी क्रव का संदेहात महालत में खड़ी क्रव थी जिसका जांच खिया गया और त्रव थी प्रव का तलासी लिया गया तलासी के दोरान उस प्रव में अंदर खिपाया हुआ करीब दस्सो चवालिस सराव का कॉटन बरामद हुआ और दो सराव तसकर को गिरफतार किया गया है फूल 9270 लिटर अंग्रेजी सराव की बरामद की हुई है और दो अभिक जने गिरफतार किया गया है लाइव इंडिया हरपल के लिए मोतिहारी से प्रतीक कुमार की रिपोर्ट ऐसे ही और तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें लाइव इंडिया हरपल और चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करें